Hello students and welcome back to our YouTube channel. आज के क्लास में हम लोग COST ACCOUNTING का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे, ओवरहेड, जो हमारा चैप्टर चल रहा है उसके अंदर वर्ड्स है COST ALLOCATION, COST APPORTIONMENT and cost REAPPORTIONMENT। एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल लेंगे, एक मूवी है प्यार का पंचनामा, हमारा कार्तिक आर्यन का मूवी है, 2015 का मूवी है ये। उसका एक एग्जाम्पल लेकर हम समझने का कोशिश करेंगे कि आखिर COST ALLOCATION, APPORTIONMENT और REAPPORTIONMENT होता क्या है। ठीक है, ऐसा समझेंगे हम लोग वीडियो के अंत तक तुमको इतना शानदार समझ में आ जाएगा कि तुम कभी लाइफ टाइम नहीं भूलोगे ये तीन वर्ड का मतलब। ठीक है, देखो पहले मैं वर्ड्स लिख देता हूँ। The words are words are COST ALLOCATION, cost APPORTIONMENT and cost REAPPORTIONMENT। ठीक है, तो ये तीन वर्ड्स हैं चैप्टर के अंदर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है ओवरहेड जो चैप्टर है उसका टॉपिक समझने के लिए। हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके तुम बाकी सारे सब्जेक्ट्स का वीडियोस देख सकते हो, bcom का हर एक सब्जेक्ट का वीडियो हम लोग अपलोड कर रहे हैं। ठीक है, तो वर्ड्स है COST ALLOCATION, COST APPORTIONMENT and cost REAPPORTIONMENT। ठीक है, सबसे पहला COST ALLOCATION का मतलब होता है जिसका खर्चा है, अगर हमको पता है कि ये खर्चा किसका है तो वो खर्चा उसको एलोकेट करना, मतलब वो खर्चा वो बियर करेगा, वो भरेगा वो खर्चा, उसको बोलते हैं COST ALLOCATION। मैं एक एग्जांपल से तुमको समझाता हूँ। जैसे कि सपोज ये हमारे तीन कैरेक्टर्स हैं मूवी के, तीन हीरो हैं, रनु, ये तुम्हारा कार्तिक आर्यन, ओमकार कपूर और सनी सिंह, याद होगा मूवी। और उनकी तीन बहुत सुंदर सुंदर गर्लफ्रेंड्स थी, है ना। ये गर्लफ्रेंड माथा में लिख देता हूँ जी एफ। लो बताओ सर मैं लिखवा दिए कि हम जी एफ हैं, गर्लफ्रेंड। ठीक है भाई, अच्छी बात है, है ना। ये तीनों हीरो हैं कैरेक्टर के मूवी के और उनके तीन गर्लफ्रेंड्स। ठीक है, अब क्या हुआ, ये जो छह जन है ये लोग एक ट्रिप पे घूमने निकले। ठीक है, ये लोग गए इंडिया से बाहर घूमने निकले। अब जब इंडिया से बाहर घूमने निकले तो बहुत सारा खर्चा होगा इनके आपस के बीच में, तो ये खर्चा को ये लोग डिवाइड करेंगे। तो हम लोग यहाँ यही सीख रहे हैं कि ये जो खर्चा इनके बीच में होगा, how to divide the expenses. Kartik Aaryan कितना, ओमकार कपूर का कितना, सनी सिंह का कितना, और बाकी लड़की लोग जो हैं गर्लफ्रेंड्स लोग, उनका कितना कितना खर्चा होगा, कौन कितना कितना खर्चा बियर करेगा। ठीक है, तो कार्तिक आर्यन क्या किया, सबसे पहले कार्तिक आर्यन खुद के लिए शूज खरीदा, फॉरेन से कार्तिक आर्यन शूज खरीदा खुद के लिए, पर्सनल खुद का, खुद के लिए शूज खरीदा। तो ये खर्चा कौन बियर करेगा, ये खर्चा किसका होगा? कार्तिक आर्यन का खर्चा, क्योंकि कार्तिक आर्यन किया ये खर्चा अपने लिए। सनी सिंह क्या किया, सनी सिंह एक टी शर्ट खरीदा, तो ठीक है, टी शर्ट का खर्चा कौन बियर करेगा, कौन भरेगा पैसा? सनी सिंह भरेगा, है ना। ओनकार कपूर थोड़ा रईस था बेटा, याद करो मूवी में। ये क्या खरीदा, आईफोन खरीदा, मोबाइल फोन खरीदा खुद के लिए। तो ये खर्चा कौन बियर करेगा, कौन भरेगा? ओनकार कपूर भरेगा, है ना। तो जो खर्चा जो किया है वो खर्चा वो व्यक्ति ही बियर करेगा, ठीक है। इसको बोला जाता है COST ALLOCATION. COST ALLOCATION का मतलब होता है वो खर्चा जो कि हमको पता है कि कौन किया है, तो वो खर्चा हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्टली उस व्यक्ति के में डिवाइड करेंगे, उस व्यक्ति को एलोकेट करेंगे। समझ में आ रहा है? तो COST ALLOCATION सिंपली मीन्स जो खर्चा जो व्यक्ति किया है वो खर्चा उस पर्सन को हम दे देंगे, वो उसको बियर करेगा, ठीक है। अब ये तो खर्चा डिवाइड हो गया, mobile phone, shoes, T shirts. अब कुछ कॉमन खर्चा भी हो सकता है इनके बीच में, जैसे कि सपोज ये लोग एक गाड़ी किए वहां पे, एक कार किए, एक कार किए लोग और वहां घूम रहे हैं, पाँच दिन गाड़ी में घूमे और गाड़ी का खर्चा हुआ चौबीस हजार, ठीक है। अब ये खर्चा कौन बियर करेगा, तीनों में से, तीनों हीरो तीनों हीरोइन में से कौन बियर करेगा इसको? सर ये तो किसी एक आदमी का खर्चा नहीं है, तो हम किसी एक आदमी को नहीं बोल सकते कि तू ये खर्चा को बियर करेगा, है ना। तो COST ALLOCATION करने के बाद कुछ खर्चा ऐसा बच गया है जो कि किसी एक व्यक्ति का नहीं है, सबका मिला जुला के खर्चा हुआ है। तो वो खर्चा कौन सा? गाड़ी का खर्चा चौबीस हजार। कैसे डिवाइड करेंगे गाड़ी का खर्चा? तो छह आदमी है, गाड़ी का खर्चा हुआ है चौबीस हजार। तो एक काम करते हैं, ये COST ALLOCATION हटा देता हूं। अब चौबीस हजार का गाड़ी का जो खर्चा है ये सबको ही बियर करेंगे, सबको, सबके बीच में डिवाइड होगा। तो चौबीस हजार खर्चा हुआ, छह आदमी घूम रहे थे, तो पर पर्सन कितना हुआ? चार हजार। तो गाड़ी का खर्चा हर एक व्यक्ति का कितना होगा? फोर थाउजेंड ईच।
इसको बोलते हैं कॉस्ट APPORTIONMENT. COST APPORTIONMENT का मतलब क्या है? COST ALLOCATION करने के बाद जिसका खर्चा जिसका है अगर पता है तो वो खर्चा वो बियर करेगा, वो हो गया COST ALLOCATION. COST ALLOCATION करने के बाद कुछ कॉमन खर्चा बच जाएगा जो कि सबको ही के वजह से हुआ है, ठीक है, वो खर्चा उन सब के बीच में डिवाइड होगा, उसको बोलते हैं COST APPORTIONMENT, ठीक है। तो पहले जो मैं एग्जांपल दिया, जो शूज खरीदा, कोई टी शर्ट खरीदा, कोई फोन खरीदा, जो खरीदा वो खर्चा वो आदमी बियर करेगा, that is COST ALLOCATION. फिर जो कॉमन खर्चा हुआ गाड़ी का चौबीस हजार, वो सबके बीच में डिवाइड होगा, that is COST APPORTIONMENT. APPORTIONMENT का मतलब होता है कॉमन खर्चा जो कि सबके वजह से हुआ है, तो वो खर्चा सबके बीच में डिवाइड किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब तुम मुझे बताओ, सबके बीच में चार चार हजार का खर्चा हो तो गया, अब जब तुम ये लड़की लोग से, ये जो गर्लफ्रेंड लोग हैं, इनसे जब चार चार हजार रुपया मांगोगे, क्या ये लोग देंगे चार चार हजार? बेटा लगता है तुमको ये लोग चार चार हजार रुपया दे देंगे? ठीक टाइम में इनका वॉलेट नहीं मिलेगा, ठीक टाइम पे इनके मोबाइल में चार्ज नहीं रहेगा, ठीक टाइम में ये इधर उधर हो जाएंगे। तो बेटा इनसे पैसा निकालना बहुत ही डिफिकल्ट है। जैसे अच्छे दिन आना डिफिकल्ट है नरेंद्र मोदी सरकार के अंदर, वैसे ही इन लोगों से पैसा निकलवाना बहुत डिफिकल्ट है, है ना। तो हम चार चार हजार डिवाइड कर तो दिए, लेकिन रियलिटी में ये जो लड़की लोग हैं, गर्लफ्रेंड लोग जो हैं, रियलिटी में मन ही मन हर आदमी जानता है, तुम भी वीडियो देखते वक्त मन ही मन जानते हो कि सर ये गर्लफ्रेंड चार हजार नहीं देगी, ये इसका बॉयफ्रेंड को ही भरना पड़ेगा, है कि नहीं बताओ? बिल्कुल सर। तो ये जो कार्तिक आर्यन अपना चार हजार तो देगा ही देगा, साथ ही साथ अपनी गर्लफ्रेंड का भी चार हजार उसको ही देना पड़ेगा, क्योंकि गर्लफ्रेंड जो है कमा नहीं रही है। मैं एग्जाम्पल के तौर पे ले रहा हूं कि गर्लफ्रेंड कमा नहीं रही है, ठीक है, कमा कौन रहा है? उसका पति, उसका जो बॉयफ्रेंड है वो कमा रहा है, तो गर्लफ्रेंड का पैसा भी कौन भरेगा? बॉयफ्रेंड ही भरेगा। तो COST APPORTIONMENT करने के बाद कुछ ऐसे व्यक्ति को खर्चा डिवाइड हो गया है जो कि वो लोग नहीं भरेंगे, तो फिर हम क्या करेंगे, ये जो इसकी गर्लफ्रेंड का खर्चा है ये किसके में ऐड कर देंगे? कार्तिक आर्यन में। और कार्तिक आर्यन कितना देगा? आठ हजार देगा, ठीक है। वैसे ही सनी सिंह भी अप, इस, अपनी गर्लफ्रेंड का चार हजार भरेगा और ओनकार कपूर भी अपनी गर्लफ्रेंड का चार हजार रुपया भरेगा। इसको बोलते हैं कॉस्ट Reapportionment मतलब जो व्यक्ति पैसा नहीं देने वाले हैं उनका पैसा जो देगा उनके बीच में फिर वो पैसे को हम डिवाइड करेंगे। अगर हम कॉस्ट ACCOUNTING का बात करें, अगर ये मजाक ना करें तो कॉस्ट ACCOUNTING का बात करें तो ये जो डिपार्टमेंट्स हैं, तीनों जो गर्लफ्रेंड हैं, इनको बोलते हैं सर्विस डिपार्टमेंट। ये लोग कोई प्रकार का सामान नहीं बेचते, इनका कोई इनकम नहीं है, इनका कोई कमाई नहीं है। जैसे गर्लफ्रेंड का कोई कमाई नहीं है, वैसे ये डिपार्टमेंट का भी कोई कमाई नहीं है। कमाई किसका है? ये चारों, ये तीनों का, हीरो का। इनका क्या नाम है? इनको बोलते हैं कॉस्ट ACCOUNTING में प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। ठीक है, तो जो सर्विस डिपार्टमेंट का खर्चा है उसको हम वापस से डिवाइड करते हैं किसके बीच में? प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के बीच में। इसको बोला जाता है कॉस्ट REAPPORTIONMENT. समझ में आ रहा है? क्योंकि सर्विस डिपार्टमेंट का कोई इनकम नहीं है, सर्विस डिपार्टमेंट काम कर रहा है किसके लिए? प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में इनकम है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में सेल्स है, क्योंकि प्रोडक्ट बन रहा है ना वहां, तो सेल वहां पर है। तो सर्विस डिपार्टमेंट का खर्चा को हम डिवाइड करेंगे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के बीच में, इसको बोला जाता है कॉस्ट REAPPORTIONMENT. समझ में आ रहा है? तो मूवी में भी ऐसा ही हुआ, सबके बीच में चार चार हजार रुपये डिवाइड हो गया, लेकिन जब पैसा देने का बारी आया तो सब गर्लफ्रेंड लोग तो बोल रहे हैं हमारे पास पैसा नहीं है, हम तो तुम्हारे भरोसे आए हैं, इस तुम, तुम किस लिए हो, तुम तो बॉयफ्रेंड इसीलिए बने हो ना, तो तुम किस लिए हो, तुम पैसा दो, है ना। तो ये बॉयफ्रेंड लोग पैसा देंगे, तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ही पैसा देगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ही खर्चा बियर करेगा। किसका खर्चा बियर करेगा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट? सर्विस डिपार्टमेंट का। इसको बोला जाता है कॉस्ट REAPPORTIONMENT. समझ में आ रहा है? तो तीन कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखना, cost allocation, cost apportionment and cost reapportionment. ठीक है, पहल, पहला COST ALLOCATION, उसका मतलब है जो पता चल रहा है हमको डायरेक्टली कि ये खर्चा इस व्यक्ति का है, ये खर्चा इस डिपार्टमेंट का है, तो वो खर्चा उस डिपार्टमेंट में एलोकेट करेंगे हम, उसको बोलते हैं COST ALLOCATION. डायरेक्टली पता चल रहा है कौन सा खर्चा किस डिपार्टमेंट का है। अब COST ALLOCATION करने के बाद कुछ खर्चा बच जाएगा जो कि कॉमन खर्चा होगा, जो सबको ही के वजह से हुआ है, उसको हम क्या करेंगे, कोई एक सुइटेबल बेसिस लेकर सारे डिपार्टमेंट्स के बीच में डिवाइड करेंगे वो कॉमन खर्चा को, उसको बोलते हैं कॉस्ट APPORTIONMENT. ठीक है, और उसके बाद सर्विस डिपार्टमेंट का जो कॉस्ट है उसको हम डिवाइड करेंगे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के बीच में, जिसको बोला जाता है कॉस्ट रीअपोर्शन। समझ में आ रहा है? तो तीन कॉन्सेप्ट है कॉस्ट। सबसे पहला होता है COST ALLOCATION, फिर किया जाता है कॉस्ट APPORTIONMENT और फिर किया जाता है कॉस्ट REAPPORTIONMENT. ठीक है, चलो इसी के साथ हम लोग थोड़ा सा देखते हैं। यहाँ पे मैं हाईलाइट कर दिया हूँ, ये नोट्स पे तुम लोगों को यहाँ पे दिख रहा है स्क्रीन पे। जस्ट एग्जाम में कितना कितना हाईलाइटेड पोर्शन है जो इंपॉर्टेंट है वो वाला मैं हाईलाइट कर दिया यहाँ पे। पूरा का पूरा नोट्स दिख रहा है तुमको स्क्रीन पे, तुम स्क्रीनशॉट ले सकते हो इसका और बाद में जाके अपने नोट्स में इसको नोट डाउन कर सकते हो। मैं हाईलाइटेड पार्ट बता देता हूँ एक बार। COST ALLOCATION, COST ALLOCATION का मतलब है direct assignment. It implies related overhead directly to the various department. Directly कौन सा खर्चा कौन से डिपार्टमेंट का है पता चल रहा है, तो वो खर्चा उस डिपार्टमेंट में एलोकेट किया जाएगा। ठीक है, many overhead items will remain unallocated. कुछ कॉमन खर्चा बच जाएगा, COST ALLOCATION करने के बाद कुछ कॉमन खर्चा बच जाएगा, जिसके लिए हम क्या करेंगे, कॉस्ट APPORTIONMENT. कॉस्ट APPORTIONMENT में हम क्या करते हैं, जो खर्चा डिवाइड नहीं हो पाया डायरेक्टली, कॉमन खर्चा है जैसे गाड़ी का खर्चा सबकी वजह से हुआ है, तो ये खर्चे को हम डिवाइड करेंगे बिटवीन वेरियस डिपार्टमेंट। सारे डिपार्टमेंट के बीच में उस खर्चे को हम कोई एक सुटेबल तरीका देखकर डिवाइड करेंगे, उसको बोलते हैं कॉस्ट APPORTIONMENT. ठीक है, और उसके बाद REAPPORTIONMENT, जिसमें हम क्या करते हैं, जो सर्विस डिपार्टमेंट है क्योंकि उनका कोई इनकम नहीं है, वो तो सिर्फ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की वजह से काम कर रहे हैं। जैसे मोबाइल फ़ोन के लिए जो सर्विस सेंटर होता है, सर्विस सेंटर का अपना बहुत ज़्यादा इनकम नहीं है, लेकिन सर्विस सेंटर बहुत ज़रूरी है, वरना मोबाइल फ़ोन सेल ही नहीं होगा, है ना। तो सर्विस डिपार्टमेंट का जो भी खर्चा है वो हम वापस से डिवाइड करते हैं किसके बीच में, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के बीच में। तो ये जो सर्विस डिपार्टमेंट है इसके खर्चे को डिवाइड करना बिटवीन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, इसको बोला जाता है REAPPORTIONMENT. समझ में आ रहा है? तो सीरियली करना पड़ता है हमको। सबसे पहला होगा COST ALLOCATION, फिर किया जाएगा कॉस्ट APPORTIONMENT और फिर होगा कॉस्ट REAPPORTIONMENT. ठीक है, ये जो कॉस्ट REAPPORTIONMENT है इसको करने का तीन मेथड है जो कि हमारे सिलेबस में है। ये वाला देखो, मेथड्स ऑफ REAPPORTIONMENT.
पहला है डायरेक्ट रीडिस्ट्रीब्यूशन मेथड। हम आगे आने वाले वीडियोस में हर एक मेथड का मैं एक एक वीडियो बना दूंगा ताकि तुमको आसानी होगा, और एक एक दो दो एग्जाम्पल्स भी करवाऊंगा ताकि तुमको पता चलेगा कि कैसे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन। ठीक है, तो तीन मेथड है REAPPORTIONMENT करने का, इससे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस बनता है। पहला डायरेक्ट रीडिस्ट्रीब्यूशन मेथड, दूसरा स्टेप मेथड और सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन और नॉन रेसिप्रोकल मेथड, और तीसरा हो गया रेसिप्रोकल मेथड। ठीक है, तो तीन तरीका है REAPPORTIONMENT करने का। REAPPORTIONMENT का मतलब था सर्विस डिपार्टमेंट का खर्चा को डिवाइड करेंगे बिटवीन द प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। ठीक है, चलो तो वीडियो कैसा लगा जरूर मुझे बताना कमेंट में। हम बहुत मेहनत कर रहे हैं यहाँ पे तुम्हारे लिए कि कैसे कॉन्सेप्ट्स को आसान से आसान बनाया जा सके ताकि तुमको लाइफ टाइम ये कॉन्सेप्ट्स याद रहे। आगे हमारे लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और हमारे बारे में और जानने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारा डिटेल्स दिया हुआ है, तुम उसको फॉलो कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना। Thank you and bye bye.